Georgian culture heritage का status पाने वाला ये traditional Georgian street food एक perfect breakfast dish है ये shape symbolic है एक boat की और योग जो है वो symbolize करता है sun को cheesy, warm, tasty इस से ज़ादा और बोलो या फिर सीधा चले इस बार Georgia की तरह ये dish पनाने के लिए और taste करने के लिए कि आखेर ये taste कैसा करता है इसके लिए आपने 1 4th cup lukewarm water में डालना है दो टीस्पून इस एक टीस्पून चीनी इन्हें मिक्स करके साइड पे रख लेंगे दस मिनट के लिए आप डारेक्ट भी डाल सकते हो बट मुझे पहले अर्टिवेट करना ही बेस लगता है पता चल जाता है कि इस्ट आक्टव भ यानि मैदा उसमें डालेंगे आधा टीस्पून सॉल्ट यीस्ट का मिक्स वन फॉर्थ कप दूद चुरूम टेंपरेचर पे हो इन सबको मिक्स कर लीजिया हलका सा और फिर हाथों से गून लेंगे एक स्मूथ डो बना लेंगे जब एक स्मूथ सा डो बन जाए इस पे डा लेंगे डो ने अंदर अच्छे से नीड हो जाए और एक स्मूथ सा डो बन जाए इसे ग्रीस बोल में रख लेंगे कवर करके एक मोटे से क्लॉथ में, क्लिंग फिन जितना हो सकता है अवोइड करेंगे क्योंकि वो भी प्लास्टिक है, और इसे रग देंगे एक घंटे के लिए राइस होने के लिए, अब चीज मिक्स रेडी कर लेते हैं, इसके लिए मैंने यूज किया है मिल्की मिस्ट का तो 100 g mojurella cheese grate कर लेंगे, अगर आपके पास mojurella नहीं है तो आप टिजा cheese भी उस कर सकते हो, और 100 g cheddar cheese भी grate कर लेंगे, इन केस आपके पास cheddar नहीं है तो आप नॉर्मल प्रोसेस cheese भी उस कर सकते हो, अब दोनों चीज को एक बोल में डाल लेंगे, और फिर उसमें डालेंगे आधा टी स्पून सॉल्ट और वान एट्थ कप यानि टू अना हाफ टेबल स्पून दूद्ध और मिक्स कर लेंगे अच्छे से, इसे साइट पे रख लेंगे और हमारा डो राइस हो गया है, एक गंटे के बाद उसे निकालेंगे और टी फ्लेट कर लेंगे हलका सा हाथ उसे इसे रोल कर लेंगे एक स्मूज़ शेप बनाके फिर दो पोशिन में कट कर लेंगे अब एक पोशिन को लेकर हम लोग रोल आउट करेंगे और एज़ेस को लिफ्ट करके फोल्ट करके रोल इन कर लेंगे कुछ ऐसे पूरे बॉल के अराउंट ऐसे ही नीट करेंगे ताकि एक स्मूज़ सा फिर्म सा शेप बन जाए और जब यह दोनों बॉल्स बन जाएंगे तो इसे फ्लाट कर लेंगे पिज़ा बेस के जैसे आपने सेंटर से प्रेस करके बाहर की तरफ स्ट्रेच करना है इसे और यूनिफॉर्मली फ्लाट कर लेना है तुरूण चीस भेक स्ट्रेच मिक्स इस पे स्प्रिंकल कर लिएगे आपने पुरा स्ट्री में करना है थोड़ा से गयाप रखना है ताकि हम लोग रोल कर सके अब फिर एज्जेस को लिफ्ट करके आप फोल्ड कर लेंगे, चीज के ऊपर से, और इसे अंदर की तरफ रोल कर लेंगे. एक बोर्ट की शेप देनी है इसे तो दो कॉरनर्स छोड दीजे. और फिर इन कॉर्नर को हम लोग ट्विस्ट कर लेंगे एक नॉट की शेव के जैसा अब बीच में चीज का जो मिक्स है उसे स्प्रिंकल कर लेंगे और सेम दूसरे बोर्ट में भी रिपीट कर लेंगे जब दोनों हो जाए इन्हें रखेंगे एक बटर पेपर पे और उपर से थोड़ा से थाइम के स्प्रिंक्स डाल लेंगे इससे फ्लेवर इंफ्यूज हो जाता है अब अगर आपको अच्छा सा गोल्डन कलर चाहिए तो उसके लिए एक एक ब्रेक करके उसे थोड़ा सा बीट करके ब्रश कर लीजिए अगर आप वेजिटेरियन हो तो आप मिल्क भी यूज कर सकते हो मिल्क से भी ब्रश कर सकते हैं इसे अच्छे से सारे साइट में ब्रश कर लेंगे आप डबल कोट कर लो ताकि अच्छा सा कलर आजाए और इसे बेग कर लेंगे 220 डिगर सेल्शेस पर 20 मिनट के लिए जब तक यह गोल्डन ब्राउन ना हो जाए जब यह बेग हो जाए इसे बहार निकालेंगे और एक फोक लेके सेंटर में स्क्रेप करके क्वेल बना लेंगे यह इसलिए ताकि जब हम एक इसमें डालेंगे ब्रेक करके तो वह बहार निकल ना जाए अब हम लोग अंडा ले लेंगे और दूनों पोज में एक-एक ब्रेक कर लेंगे अब इन्हें फिर से बेक करेंगे पानसे 10 मिनिट के लिए जब तक ये टॉप से ब्राउन नं हो जाए जब ये हो जाए फिर इन्हें निकाल के सरफ करेंगे और गरम गरम ही खाईए योक में डिप करके अमेजिंग लगता है अगर आपको ऐसी डिफरेंट डिशेज देखने का और मन हो तो कमेंट करके बताईएगा जरूर हमें सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा थांक यू